हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हम vocab की सीरीज ला रहे हैं, जिसमें कि हम बात करते हैं vocab ekdum basic se, ताकि जो एकदम basic से शुरू करना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छी क्लास है। जिन्हें कुछ भी नहीं पता वो भी अगर चाहे तो vocab को लर्न कर सकते हैं। और ये क्लास आपकी डेली होती है फाइव पी एम पे, और इसमें हम यूज करते हैं Mnemonics की एंड पिक्चर की, क्योंकि बहुत सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं जिसके Mnemonics पॉसिबल नहीं होते, तो हम उसको पिक्चर के माध्यम से याद कर सकते हैं। और आपको जैसा कि पता है कि हमारा क्लास पच्चीस मिनट का होता है, पच्चीस से तीस मिनट का, और जिसमें कि हम सारी बातें कर लेते हैं। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं आज का फर्स्ट वर्ड। तो आज का फर्स्ट वर्ड है हमारा एब्जॉर्बिंग। एब्जॉर्बिंग का मतलब होता है दिलचस्प, जिसके Synonyms की बात करें तो होगा इनग्रॉसिंग, फैसिनेटिंग, इंथ्रैलिंग, और Antonyms की बात करें तो वो होगा बोरिंग, अनइंटरेस्टिंग। तो इसको हम याद कैसे कर सकते हैं? अब अच्छी चीज होगी तो हम उसको एब्जॉर्ब करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं या बिंज मतलब होता है मूवी वॉच करना। और कोई भी चीज़ अगर बिंज मतलब होता है जो भी मूवी या टीवी सीरीज वॉच करना, अगर अच्छी होगी तो ही हम देखते हैं, दिलचस्प हो। तो ऐसा हम कर सकते हैं कि जो एनिमेटेड मूवीज होती हैं, आप पिक्चर से देख सकते हैं, वो बहुत ही दिलचस्प होती है। इसके एक मोरल स्टोरी जो होती है और इसके कैरेक्टर्स बहुत ही यूनिक होते हैं और अच्छे लगते हैं। चलिए हम ऐसे याद कर सकते हैं कि बिंज करेंगे कोई भी चीज़ कब, जब वो बहुत दिलचस्प होता है। एब्जॉर्बिंग में बिंज आ रहा है, B I N G E होता है बिंज के स्पेलिंग, लेकिन आप इसको बी I N G से लिख सकते हैं, ले सकते हैं याद करने के लिए, तो आपको याद रहेगा कि बिंज वॉच हम वही करते हैं तो दिलचस्प होती है मूवी जो या टीवी सीरीज। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है एब्यूज। एब्यूज मतलब होता है गाली देना, ठीक है। तो इसके Synonyms की बात करें तो वो होगा स्कॉर्न, इल ट्रीट, एक्सप्लॉइट। Antonyms की बात कर लें तो वो होगा कॉम्प्लीमेंट, फ्लैटर, एडुलेट। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इस, इस बच्चे की मम्मी इसको डांट रही है। क्यों डांट रही है? क्योंकि ये गाली देता है, बहुत ही बुरा बच्चा है, गाली देता है। अगर आपस में दो लोगों की झगड़े हो जाते हैं तो वो क्या करता है, आपस में गाली देने लगते हैं। तो आप ऐसा पिक्चर से याद कर सकते हो। वैसे ये वर्ड ईजी है, आपको याद रहेंगे। चलिए नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एबेस्मल। एबेस्मल मतलब होता है बहुत खराब, बेबुनियाद, जिसके Synonyms की बात कर ले तो हो जाएगा बॉटमलेस, जिसका बॉटम ही ना हो तो बहुत ही खराब होगा। ऐसा बोतल दे दे आपको जिसका बॉटम ना हो तो आप उसमें पानी ही नहीं रख सकते, तो वो तो आपके लिए कोई यूज का ही नहीं है, खराब है, बेबुनियाद है। Synonyms और भी देख ले तो होगा ड्रेडफुल, ऑफुल। Antonyms की बात करें तो वो होगा सुपर। तो मैल जो होता है, मैल रूट वर्ड होता है कोई भी चीज़ जो बैड हो उसके लिए। तो एबेस्मल का ऐसे भी मतलब आ जाएगा आपको कि मैल लगा है तो उसका मीनिंग ही कुछ खराब होगा, बेबुनियाद होगी। अगर आप मैट्रिक्स मूवी देखे होंगे तो उसके जो कंसेप्ट है वो बेबुनियाद है, जो रियल लाइफ से कुछ उसका कुछ लेना देना नहीं है। तो ऐसे भी याद रख सकते हैं, जो मूवीज आपको बेकार लगती है, बेबुनियाद, उसको इमेजिन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एसेसरीज। एसेसरीज का मतलब होता है सहायक सामग्री। ऐसा सामग्री की जो कि हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। अगर हम कोई भी चीज़ खरीदते हैं, अगर मान लीजिए कि आप मॉनिटर खरीद रहे हो तो मॉनिटर को कहाँ लगाओगे, ऐसा कोई यूज़ नहीं है, तो उसको आप कहाँ लगाते हो, सीपीयू में। और सिर्फ सीपीयू कोई यूज नहीं है जब तक उसमें कोई पावर सप्लाई ना हो, सीडी रोम ना हो, सीपीयू ना हो, मेन बोर्ड ना हो, रैम ना हो, वीजीए कार्ड ना हो, तो ये सब इसके एसेसरीज है। तो एसेसरीज होती है सहायक सामग्री जो उसको पूर्ण करती है। जिसका अगर Synonyms की बात करें तो अटैचमेंट्स, एडिशन, एड ऑन। जैसे पिज्जा वगैरह मंगवाते हो तो पिज्जा उज्जा में एड ऑन करवा लेते हो ना कि ऊपर से मुझे टॉपिंग्स में चाहिए, एक्स्ट्रा चीज़ चाहिए या फिर चिली फ्लेक्स एक्स्ट्रा चाहिए, तो वो सब क्या है, एड ऑन है। तो ऐसे याद कर सकते हो। Antonyms की बात करें तो वो होगा मेन, इंटीग्रल। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एक्लेम। एक्लेम का मतलब होता है प्रशंसा करना, प्रेज। Synonyms की बात कर ले तो हो जाएगा अपलॉड, चीयर, कमेंड। और Antonyms की बात करें तो क्रिटिसाइज। तो आपका एम अगर अच्छा होगा तो लोग आपकी प्रशंसा करेंगे। एम, एम रख सकते हैं यहाँ से, एक्लेम से ले सकते हैं, ए, ए याद करने के लिए आपके Mnemonics ले सकते हैं कि एम अच्छा होता है तो लोग उसकी प्रशंसा करते हैं जिसका एम अच्छा हो। तो एक्लेम मतलब प्रशंसा करना। चलिए नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा सेक्शन आ गया वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की। इसमें वर्ड है एक्रोबैट। एक्रोबैट कलाबाज होता है। तो one who perform daring gymnastic feats, कि ऐसा बंदा कि जो एकदम डेयरिंग खतरनाक जिम्नास्टिक फिस्ट करे उसी को एक्रोबैट कहते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इस लड़की को बहुत ही डेंजरस परफॉर्म एक्ट परफॉर्म कर रही है, तो ये एक्रोबैट है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एक्रोनिम। एक्रोनिम का अर्थ होता है कि शब्दों के पहले अक्षरों से बना एक शब्द। A word formed from the first letter of words that make up the name of something. ऐसा नहीं कि कोई भी बड़ा सा शब्द हो जिसका फर्स्ट फर्स्ट लेटर ले ले तो वो एक एक्रोनिम कहलाएगा, बनेगा नहीं, एक मीनिंगफुल वर्ड होना चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं यूनेस्को है जिसका फुल फॉर्म है United Nation Educational Scientific and Cultural Organization. तो ये एक एक्रोनिम है क्योंकि इससे कि मीनिंगफुल वर्ड बन रहा है यूनेस्को। लेकिन अगर हम बात करें U N H C R की तो ये एक एक्रोनिम नहीं है क्योंकि ये एक मीनिंगफुल वर्ड जैसा नहीं बना है यूनेस्को जैसा। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं। नेक्स्ट है एक्रोफोबिया। एक्रो मतलब होता है हाइट और फोबिया मतलब किसी भी चीज़ से डर, तो जिसको ऊंचाई का डर हो। एक्रो मतलब हाइट और फोबिया मतलब डर, तो ऊंचाई से डर, फियर ऑफ ग्रेट हाइट्स। देख सकते हैं इस लड़की को, इसको चक्कर आ रहा है हाइट देख के, ये बेचारा बहुत डर गया है, बहुत हाइट पे आ चुका है, तो, तो हाइट का डर ही कहलाता है एक्रोफोबिया। इसको हाइट फोबिया भी कहते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करें वन वर्ड्स की, तो नेक्स्ट वन वर्ड है एक्ट। एक्ट मतलब होता है कार्य करना। आपने एक्टिंग देखा ही होगा, फिल्म में एक्ट्रेस लोग एक्टिंग करती है तो वही एक्ट है। To do something, to behave in particular way, to perform a part in film, play, function. चलिए नेक्स्ट की बात करें। नेक्स्ट है एक्यूमेन, एक्यूमेन मतलब होता है कुशाग्र बुद्धि, एकदम ऐसी बुद्धि जो कि एकदम सही जजमेंट ले और बहुत क्विक ले। अगर आप कोई बिजनेस ओपन करना चाहते हैं तो आपके पास क्या होना चाहिए कि ऐसी क्षमता होनी चाहिए, एबिलिटी होनी चाहिए कि आप अच्छा जजमेंट लें और क्विक डिसीजन लें, नहीं तो फिर आपका बिजनेस नहीं चलेगा। अगर आप कर, बात करें कि पजल वाले गेम, पजल वाले गेम में आपको क्या चाहिए होता है कि आपका जजमेंट अच्छा हो और एकदम क्विक डिसीजन हो, तभी आप जीत पाते हैं। तो इसके आप Mnemonics की बात कर सकते हैं। मेन, मेन कैसे होने चाहिए, मेन ऐसे होने चाहिए अकॉर्डिंग टू यू। मेन कैसे होने चाहिए, आपसे कोई पूछा तो कह, आप कहेंगे कि अच्छे मेन कैसे होंगे, जो कि जजमेंट एकदम क्विक लेंगे और क्या करेंगे, क्विक डिसीजन भी लेंगे और अच्छे जजमेंट भी लेंगे। तो ऐसे आप याद कर सकते हैं। Synonyms हो जाएंगे शार्प, क्लेवर। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा इडियम एंड फ्रेज का सेशन आ गया, जिसमें फर्स्ट इडियम है अ चेंज ऑफ हार्ट, विचार में बदलाव। तो a change in someone's opinion, किसी के विचार में बदलाव आना ही कहता है कि ए चेंज इन हार्ट। तो आज मैंने किया है कि हार्ट से रिलेटेड सारे इडियम्स को यहाँ पे मेंशन कर दिया है। Have a heart, be merciful, have you your heart set on something, to want something very much, eat your heart out, we say this when we make someone jealous. जब किसी को जलाने की बात आए तब कहते हैं eat your heart out. In a heart beat, very quickly without any hesitation. Heart beat देखते हैं कितनी तेजी से हो जाता है, तो वही उसी तेजी से बिना किसी हेजिटेशन के होगा। A heart of stone, no feelings. अगर पत्थर का दिल होगा तो उसकी कोई फीलिंग्स ही नहीं होगी। लूज वंस हार्ट टू, किसी के प्रति अपना दिल हार देना यानी कि फॉल इन लव, प्यार में पड़ना। Cross my heart, tell the truth, मेरे दिल को पार कर गया, मतलब तुमने सच्चाई बोली तभी तो दिल को पार कर गया, ऐसे झूठी बातें तो दिल को पार करती नहीं है। Heart and soul, completely entirely, wear heart on his sleeves, always lets feeling be known. तो आपने देखा होगा कि ग्रुप में ऐसे बंदे होते हैं जिनको हर किसी से प्यार हो जाता है, तो उनके लिए कह सकते हैं कि he is wearing heart on his sleeve, जिसको भी देखता है इसका फीलिंग्स जग जाता है। Broken heart to lose love, ये तो आपका अच्छे से पता होगा। नो बाय हार्ट, मेमोराइज। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट की, आज आपके लिए ये बोनस ही है। नेक्स्ट है अ चाइल्ड्स प्ले, आसान काम, बच्चों का खेल है, मतलब कि बहुत ही आसान चीज़ है। देख सकते हैं ये दोनों बच्चे खेल हैं, आसान काम ही करेंगे। और एक एग्जांपल ले सकते हैं कि vocab is a child's play for students now, क्योंकि हाँ अब जो बच्चे आ रहे हैं उनके लिए vocab कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि वो बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं, बहुत ही जागरूक हो चुके हैं vocab के प्रति, बहुत सारी क्लासेस करते हैं, तो उनके लिए चाइल्ड्स प्ले ही है। नेक्स्ट की बात करें तो नेक्स्ट आया chip off the old block.
जैसा बाप वैसा बेटा। Reminds them of one's father, someone similar in character to one's father, resembling parents. Chip of the old block, अगर कोई पुरानी लकड़ी है उससे अगर कोई टुकड़ा निकालेंगे तो उसमें सारी प्रॉपर्टीज कौन सी होगी जिस लकड़ी की। मान लीजिए आपने सागवान की लकड़ी से कोई टुकड़ा निकाला तो जो लकड़ी का टुकड़ा होगा उसमें भी सारी प्रॉपर्टी सागवान की ही होगी। तो इसको कह सकते हैं कि जैसा बाप वैसा बेटा। बेटा कैसा होता है, बाप पे ही जाता है। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है अ क्लोज सेव। क्लोज सेव का मतलब होता है बाल बाल बचना, नैरो स्कोप फ्रॉम डेंजर। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक चींटी है जिसके ऊपर एक्स गिर गई, तो ये थोड़े से बच गए, एकदम क्लोज सेव था। ये देख रहे हैं आप, सेव कर रहा है, एकदम क्लोज होता है, जब सेविंग करते रहते हैं क्लोज होता है, उस्तूरा लगा होता है, अगर थोड़ा सी भी गलती हुई तो गया, आप गए, कट जाएगा। तो ऐसे आप एग्जाम्पल कर सकते हैं, जब सेव करवाते हो तो एकदम क्लोज रखा जाता है उस्तूरा और हमेशा डर बना रहता है कि कहीं उस्तूरा न चल जाए। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है a closed book. Closed book मतलब होता है रहस्य, अ मिस्ट्री। तो बुक से रिलेटेड जितने भी इडियम्स थे, प्रोबेबली मोस्ट प्रोबेबली मैंने उसको डालने की कोशिश की है, तो मैंने डाला है कुछ। A close book, a topic और person about which whom very little is known. अगर बुक क्लोज है तो उसके बारे में हमें क्या पता होगी, अगर बंद बुक है तो कुछ कम ही पता होगी। एन ओपन बुक जिसके बारे में हमें सब कुछ पता हो, हर सीक्रेट पता हो। ब्रिंग समवन टू बुक, किसी को बुक के पास लाना, मतलब कुछ गलती की होगी तो उसके लिए पनिशमेंट देना। Take a leaf out of someone's book, किसी के बुक से अगर आप एक लीफ निकाल रहे हैं, मतलब कि आप उससे कॉपी कर रहे हैं, एग्जैक्ट कॉपी कर रहे हैं, आप इसमें बहुत सक्सेसफुल हैं कॉपी कर रहे हैं। Read someone like a book, अगर किसी को बुक की तरह पढ़ रहे हैं यानी कि आसानी से आप उसको समझ रहे हैं। The oldest trick in the book, मतलब कि ओल्डेस्ट ट्रिक है, मतलब कि एक डिजॉनेस्ट एक्शन है जो कि बहुत सालों से यूज होता आ रहा है, उसके लिए हम यूज करते हैं इस वर्ड को। डोंट जज a book by its cover, आपने बहुत सुना होगा बचपन से ही कि किसी को बिना जाने उसके बारे में परख नहीं सकते, उसको कुछ कह नहीं सकते। Cook the book, to change account and figure dishonestly usually to get money. अगर किताब को पका रहे हैं मतलब क्या, आप कुछ झोल कर रहे हैं अकाउंट्स में ताकि आप कुछ पैसे कमा सकें। In someone's good book, use for saying that someone is pleased with you. अगर किसी के अच्छे किताबों में है मतलब आप उसके बहुत ही क्लोज है। By the book following all the rules, अगर हम बुक की मदद से जाते हैं मतलब कि सारे रूल्स रूल्स को फॉलो करते हैं स्ट्रिक्ट वे में। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा पेंडोरा बॉक्स हो गया। आपको पता है कि पेंडोरा बॉक्स में हम ग्रामर के कुछ गोल्डन रूल्स रखते हैं। सौ गोल्डन रूल्स की श्रृंखला चल रही है जिसमें हम ये हम सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की रूल्स की बात कर रहे हैं। तो आज हमारा फोर्थ रूल है। फोर्थ रूल करा है कि दो और दो से ज़्यादा सिंगुलर सब्जेक्ट अगर कनेक्टेड हो और नॉर आइदर और नाइदर से, नाइदर नॉर से, आइदर और नाइदर नॉर से, तो वो जो वर्ब लेंगे वो हमेशा सिंगुलर ही लेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए neither he nor I were there, ये गलत हो गया। अभी बताया कि अगर कोई भी एक से ज़्यादा सिंगुलर सब्जेक्ट कनेक्ट होंगे और नॉर, आइदर और नाइदर और से, तो हमेशा सिंगुलर वर्ब लेंगे। तो यहाँ पे वेयर नहीं वाज आएगा, तो वाज लगाएंगे तब सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, हमारा क्वेश्चन आंसर का सेशन आ गया। तो इसमें हम आज बात करेंगे फर्स्ट दिसंबर 2022 के cgl के क्वेश्चन जो कि फोर्थ शिफ्ट में आए थे vocab के। तो इसके लिए आपको मिलेंगे 10 सेकेंड आंसर करने के लिए क्वेश्चन को। चलिए आप लोग आंसर कीजिए, आपका टाइम स्टार्ट हो चुका है। सिनोनिम से बताना है मोरल का, आपको चार ऑप्शन मिले हैं। फर्स्ट ऑप्शन है ethical, second honourable, third godliness और फोर्थ है सिम्फनी। तो चलिए आपका टाइम अप हो गया है और इसके जो सिनोनिम्स हो जाएंगे वो हो जाएगा इथिकल। मोरल मतलब क्या होता है? नैतिक। मोरल को कह सकते हैं नैतिक। मोरल का मतलब होता है नैतिक, जिसके सिनोनिम्स तो इथिकल है ही, फेयर भी होगा और ऑनेस्ट भी होगा, ऑनेस्ट, हाँ ऑनेस्ट भी होगा। और ऑनरेबल की बात करें तो ऑनरेबल कौन होता है? सम्मानजनक, मतलब high regard, high respected. Godliness देवभक्ति, जिसके लिए लिख सकते हो होलीनेस, जो देव की भक्ति करे, होलीनेस। और, और क्या हो सकता है? डेवोशन, डेवोशन इसके सिनोनिम्स हो सकते हैं। सिम्फनी होता है स्वर की समता, स्वर की समता, हार्मोनी, कोहरेंस इसके सिनोनिम्स है। हार्मोनी इसके है, हार्मोनी हो सकता है, कोहेरेंस हो सकता है, कोहेरेंस। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है ईडियम बताना आपको, 10 सेकंड मिलेंगे आपको। और स्केलेटन इन दी कपबोर्ड, तो इसके लिए चार ऑप्शन मिले हैं, आप आंसर कीजिए फटाफट, देखते हैं कमेंट में कौन सबसे पहले आंसर करता है। तो चलिए इसके साथ आपका टाइम अप हो गया। तो स्केलेटन इन कबर्ड का सही आंसर होगा, इडियम्स का मतलब होगा an embarrassing fact to be kept secret. तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हमें अप्रोप्रिएट मीनिंग बताना है, यानी कि सिनोनिम्स बताना है इस वर्ड का। इसके लिए आपको 10 सेकंड मिले हैं। डिलेक्टेबल का बताना है सिनोनिम्स। पहला है stale, second delicious, third nutritious और फोर्थ है रॉटन। आप लोगों ने अभी तक दे ही दिया होगा आंसर। तो चलिए इसका सही आंसर होगा डिलीशियस। डिलेक्टेबल के सिनोनिम्स पूछा है तो वो हो जाएगा डिलीशियस। डिलीशियस मतलब स्वादिष्ट। अगर हम बात कर ले स्टेल मतलब होता है बासी, जिसको हम बोल सकते हैं डिकेड। न्यूट्रियस मतलब होता है जो पोषण तत्वों से युक्त हो, इसका सिनोनिम्स हम कह सकते हैं हेल्दी होगा, हेल्दी कह सकते हैं। और, और क्या कह सकते हैं, और बेनिफिशियल कह सकते हैं, हेल्दी बेनिफिशियल कह सकते हैं। रॉटन का मतलब सड़ा हुआ, स्टेल बासी था, रॉटन सड़ा हुआ, बैड, डिकेड, ये सब इसके सिनोनिम्स है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ईडीएम है, जिसका आंसर आपको बताना है fly into a passion. Idiom का मतलब बताना है। इसके लिए आप चार ऑप्शन मिले, to be aggressive at times, second है to become aggressive often, third है टू बिकम एंग्री सडनली और फोर्थ है टू बी ऑलवेज एंग्री। तो चलिए इसी के साथ आपका टाइम अप हो चुका है और आपको इसका आंसर बताना। तो इसका जो सही आंसर होगा कौन सा होगा, इसका सही आंसर की बात कर सकते हैं तो वो होगा हमारा टू बिकम एंग्री सडनली, मतलब अचानक गुस्सा होना, फ्लाई इनटू पैशन, पैशन में चला जाता है, मतलब बात बात पे तुरंत गुस्सा हो जाता है अपने पैशन फॉलो करने के लिए। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एंटोनिम्स बताना है ब्लेस्ड का। दस सेकेंड मिलेंगे आपको इसके लिए। ब्लेस्ड का चार ऑप्शन है, अपॉइंटेड, प्रोड्यूस्ड, अप्लाइड, कर्स्ड। आप लोगों ने अभी तक आंसर दे ही दिया होगा और इसी के साथ आपका टाइम भी खत्म हो गया। तो ब्लेस्ड का एंटोनिम्स हो जाएगा कर्स्ड। ब्लेस्ड मतलब क्या होता है? धन्य, धन्य इसको कह सकते हैं धन्य, और इसको, इसको धन्य कह सकते हैं। चलिए अपॉइंटेड मतलब क्या होता है? नियुक्ति करना, किसी को नियुक्त किया हो। और बात कर रहे हम प्रोड्यूस की, तो प्रोड्यूस मतलब होता है उत्पादन करना, मैन्युफैक्चर, या इसका सिनोनिम है turn out, turn out, turn out भी कह सकते हैं। अप्लाइड मतलब होता है पुट इन, प्रायोगिक, इसका हम कह सकते हैं पुट इन या फिर ट्राई, ये इसके सिनोनिम्स है। और कर्स्ड मतलब होता है श्रापित, इसको बोल सकते हैं जिंक्स्ड। फे, फे भी इसके सिनोनिम्स हैं और इसको कह सकते हैं डूम्ड, डूम्ड, डूम्ड भी इसके सिनोनिम्स हैं। तो चलिए नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताना है, इसका दस सेकंड मिलेंगे। A person in love with himself, ऐसा पर्सन जो खुद से प्यार करे। चार ऑप्शन है, तो अभी तक आप लोगों ने आंसर दे दिया, वो होगा नार्सिस्ट। और बात कर लें लूनेटिक की, तो लूनेटिक कौन होता है? A person who behaves in stupid way, जो हम सन की जैसा करता हुआ। स्टोइक मतलब होता है विरक्त, विरक्त मतलब होता क्या है आपको ये भी जानना पड़ेगा। तो a person who is indifferent to pleasure, pleasure और पेन से जिसको कोई फर्क नहीं पड़ता है। पॉलीग्लॉट वो होता है जो कि एक से अधिक भाषा बोल सकता है या उसको जानकारी हो, लिख भी सकता है या बोल भी सकता है, तो उसी को पॉलीग्लॉट बोलते हैं। इसको बोलते हैं बहुभाष्य। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पूछ रहा है, one word substitution for the given group of words. चलिए इसके लिए आपको चार ऑप्शन मिले हैं, डेजोलेट, सस्पिशियस, ओमनियस, ब्लीक। तो जल्दी जल्दी बताइए इसका आंसर।
तो चलिए टाइम अप हो गया, तो मैं बता दूं इसका सही आंसर होगा ominous. Giving the worrying impression that something bad is going to happen. उसको ऐसा लगता रहता है, इंप्रेशन ऐसा देता है कि जैसे कि कुछ बुरा ही होने वाला है, हमेशा उसको ऐसा ही लगते रहता है, तो उसको बोलते हैं ओमिनियस। तो चलिए नेक्स्ट की बात करें तो आज के लिए बस इतना ही। आपको आज का क्लास कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अपना स्कोर ज़रूर बताया कीजिए कमेंट्स में, ताकि मैं अगले दिन हो सके तो आपका नाम भी रखूँगा कि किसके कितने स्कोर है, तो आपको भी motivation मिलेगी और हमें भी अच्छा लगेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद।